अनादिकाल से आज तक चौरासी लाख योनियों में घूमते हुए इस शरीर को ही मैं माना। यही हमारा सबसे बड़ा मिथ्यात्व है। यही भव भ्रमण का कारण है। इस जड़ शरीर को मैं मानने से उससे जुड़े सभी पुद्गल को मेरा माना। यूँ इस मैं और मेरा के अहंकार से अनंत कर्मों का बंध कर अनंत दुख भोग रहे हैं। इसलिए शरीर मैं हूँ, ये आसक्ति टले तो अनंत सुख मिले। वस्तुतः जीव की सबसे बड़ी भूल है अपने स्वरूप को नहीं समझना। इसलिए आत्मा के स्वरूप के विषय में विचार करो। मैं देह आदि से भिन्न आत्मा हूँ। कहते हैं, जो स्व के अलावा सब कुछ जाने, वह विद्वान होते हुए भी अज्ञानी है, और जो सिर्फ और सिर्फ स्व को ही जाने और कुछ नहीं जाने, वह अविद्वान भी ज्ञानी है। इसलिए मैं आत्मा हूँ ऐसा मानो और आत्मा के स्वरूप को जानो। मैं आत्मा ही हूँ, देह के संबंधी मेरे नहीं हैं। मुझे रोग नहीं होता, देह के नाश से मेरा नाश नहीं होता। ऐसा अभ्यास करे तो आत्मा का अनुभव निश्चित रूप से होता है। महाज्ञानी केशी मुनि जी ने सभी प्रजाजनों को समझाया, हे देवानुप्रियो, आत्मा एक महान प्रवासी है। जैसे एक प्रवासी प्रवास करता हुआ कुछ देर धर्मशाला में ठहरता है, फिर वहाँ से आगे चला जाता है, फिर अन्य किसी सराय में जाकर रुकता है एवं वहाँ से भी आगे निकल जाता है। इस तरह वह गंतव्य पर पहुँचने तक क्रमशः निरंतर निरंतर यात्रा ही करता रहता है। ठीक इसी तरह कर्म से बंधी हुई आत्मा भी एक देह को धारण करती है और उसमें अमुक समय तक निवास करती है, पश्चात उसे छोड़कर दूसरे देह को धारण करती है। यूँ उसका निरंतर प्रवास मोक्ष प्राप्ति तक चलता है। इसी कारण आत्मा को एक महान प्रवासी कहा है।
आप जानते हैं, यहाँ सूत्रधार हमें एक बात सुझाना चाहते हैं। यदि एक व्यक्ति पैदल चले तो एक दिन में लगभग 20 माइल का सफर करेगा। यूं वह क्रमशः निरंतर 50 वर्ष तक चलता रहे तो उसकी तीन लाख साठ हजार माइल की पद यात्रा होगी। अगर एक आदमी रेल के अंदर सफर करे तो 30 माइल प्रति घंटे के हिसाब से निरंतर 50 वर्ष में एक करोड़ उनतीस लाख साठ हजार माइल की यात्रा तय हो जाएगी। यदि कोई व्यक्ति विमान में सफर करे तो प्रति घंटे 300 से 400 माइल जाएगा। संभव है जेट विमान से प्रति घंटा 600 माइल जाएगा। यूं 50 वर्ष में वह 25 करोड़ बयानवे लाख माइल की यात्रा करेगा। याद रखना, आत्मा के प्रवास की तुलना में इन प्रवासों की कोई भी साथ नहीं। मनुष्य का शरीर छोड़कर देवलोक में जाने वाली आत्मा या देवलोक से मनुष्य जन्म धारण करने वाली आत्मा इससे असंख्य गुना अधिक प्रवास करती है। यह बात आत्मा के एक प्रवास की हुई। ऐसी यात्राएं आत्मा ने अनंत बार की है। इसलिए ज्ञानी कहते हैं, इस लोक में अर्थात संसार में ऐसी कोई जाति या योनि नहीं है, ऐसा कोई स्थान या कुल नहीं है जहाँ सभी जीव अनंत बार जन्मे ना हो एवं मरे ना हो। सचमुच आत्मा एक अकल्पनीय विलक्षण प्रवासी है जिसके प्रवास का कोई माप नहीं। आत्मा का यह प्रवास अनादिकाल से जारी है, क्योंकि वह अनादिकाल से कर्मों के संग है तथा कर्म बंधन प्रति समय जारी है, इसलिए उसका फल भोगने हेतु उसे बारंबार देह धारण करना पड़ता है। अब महाज्ञानी केशी मुनि जी ने समझाया, हे देवानुप्रियो, आत्मा के परिभ्रमण का मूल कारण कर्म है, मगर कर्म का कर्ता कौन है, इसे गहराई से समझना होगा। कुछ लोग ऐसा मानते हैं कर्म का कर्ता आत्मा नहीं है, कर्म ही कर्म का कर्ता है। उनका कथन है, जब आत्मा एवं कर्म दोनों अलग-अलग द्रव्य है तो वे एक दूसरे के कर्ता कैसे हो सकते हैं। मूल बात यह भी है, अरूपी आत्मा रूपी कर्म का कर्ता कैसे हो सकता है।
इन सब प्रश्नों पर गहराई से विचार अपेक्षित है। कर्म जड़ है, आत्मा चेतन है। दोनों के स्वभाव पर ध्यान दोगे तब समझ आएगा जड़ कर्म अपने आप कैसे बंधेंगे। उसके पीछे आत्मा की प्रेरणा होती है। जड़ में प्रेरणा या स्फुरणा जैसी प्रवृत्तियां नहीं होती। ऐसी स्थिति में कर्म ही कर्म का कर्ता कैसे होगा? सर्वमान्य है, जड़ पदार्थ में ऐसी शक्ति नहीं होती कि वे किसी को प्रेरित कर सके। मान लो आपके घर में राजप्रश्नीय सूत्र है जो बरसों से अलमारी में बंद है। जब तक आपके भीतर में स्वाध्याय करने का भाव न जागे एवं आप उसे न पढ़ो, तब तक क्या वह शास्त्र आपको प्रेरणा देगा कि मुझे उठाओ, मुझे पढ़ो? इसी तरह लकड़ी है, मगर वह स्वयं उछलकर शत्रु को नहीं पीटती। कोई जब तक हाथ में लकड़ी उठाकर पीटेगा नहीं, तब तक वह कुछ नहीं करती। इससे स्पष्ट है, जड़ पदार्थों में प्रेरित करने की शक्ति नहीं है। इसलिए याद रहे, आत्मा की प्रेरणा के अभाव में अनंत काल तक भी कार्मण वर्गना कर्म रूप परिणमित नहीं होती। जैसे मिट्टी अपने आप घड़ा नहीं बनती, ऐसे ही कार्मण वर्गना स्वतः कर्म नहीं बनती। इससे प्रमाणित होता है आत्मा स्वयं अपने ही कर्म का कर्ता है, कर्म ही कर्म का कर्ता नहीं हो सकता। जैसे तेल युक्त शरीर हो और धूल से जब लिप्त हो जाता है, ऐसे ही राग और द्वेष युक्त आत्मा कर्म बंध करती है। सारी प्रजा अत्यंत रुचिपूर्वक महाज्ञानी केशी स्वामी को सुन रही थी। पूज्य गुरुदेव, यदि कर्म पुद्गल जड़ है और रूपी भी है, तो वे हमें आंखों से दिखाई क्यों नहीं देते? ऐसा प्रश्न एक जिज्ञासु दर्शक ने पूछा। तब महाज्ञानी केशी स्वामी ने कहा, हे जिज्ञासु, ऐसा नियम नहीं है जो रूपी है वह दृश्यमान ही हो। कर्म जिस कार्मण वर्गना से बने हैं वह कार्मण वर्गना अति सूक्ष्म होने से रूपी होते हुए भी विजिबल नहीं है।
उसका रंग, गंध, रस और स्पर्श है, फिर भी कर्म आंखों से दिखाई नहीं देते, मगर अदृश्य कर्म भी केवली भगवान के लिए प्रत्यक्ष है। कार्बन वर्गना इंद्रिय गम्य नहीं है, परंतु सर्वज्ञों के लिए ज्ञान गम्य है। आत्मा कर्म का कर्ता है, इस तथ्य को सापेक्ष दृष्टि से समझना चाहिए। इसीलिए ज्ञानी भगवंत सत्य को दो दृष्टि से समझाते हैं। एक दृष्टि है व्यवहार, दूसरी दृष्टि है निश्चय। जैसे पंछी को उड़ने के लिए दो पंखों की जरूरत है, यदि उसके पास एक ही पंख हो तो आकाश के साथ उसका संबंध कैसे होगा? पंछी जब उड़ता है तो पहले विपरीत दिशा में पंख फैलाता है एवं अपना संतुलन बिठाकर उड़ता है। ऐसे ही अध्यात्म गगन में उड़ने के लिए दो विपरीत दृष्टिकोण के बीच संतुलन बिठाना आए, तब आत्मा का स्वरूप समझ में आता है। इसी कारण व्यवहार दृष्टि से आत्मा कर्म का कर्ता है, किंतु निश्चय दृष्टि से वह ज्ञाता है, मात्र ज्ञान का ही कर्ता है, अर्थात राग और द्वेष के भावों का भी वह कर्ता नहीं है। गहराई से गौर करे तो समझ आ ही जाएगा, सत्य एक ही है, किंतु उसे देखने वाले दृष्टिकोण दो है। सत्य रूपी इस नदी के दो किनारे हैं, एक किनारे से दिखाई देने वाला सत्य और दूसरे किनारे से नजर आने वाला सत्य की व्याख्याएं अलग-अलग है, मगर उसके द्वारा कहा जाने वाला सत्य जो है वह एक ही है। सत्य कभी दो नहीं होते। याद रखना, सत्य रूपी नदी के एक किनारे से दिखाई देने वाला सच को ही हम पूरा सच मान लेते हैं और एक किनारे की अति में अटकने वाले सत्य को यथार्थ रूप से नहीं समझ पाते। किसी भी एक किनारे को पकड़ लेना या फिर उसमें अटके रहना ही मिथ्यात्व है। रहस्य यह है, सतर्क से देखोगे तो किनारे दो है, दोनों ही अलग-अलग हैं।
गहराई में उतरो तो समझ आएगा, अंदर तल की भूमि में कोई भेद नहीं है, वह एक ही है। वे दोनों किनारे नदी को संभालते हैं और पानी बीच में बहता है। ऊपरी तल पर दो छोर हैं, किंतु नीचे वे दोनों तट मिलकर एक हो जाते हैं। इसी तरह सत्य को भी ऊपरी स्तर से देखोगे तो वे दो दृष्टिकोण से भिन्न भिन्न रूप में दिखते हैं, मगर सत्य की गहराई में उतर कर देखो तो वे एक ही सत्य के दो पक्ष हैं। जैसे नदी एक, किनारे दो, ऐसे ही सत्य एक, दृष्टिकोण दो। अतः सत्य को सापेक्षता से अनेकांत दृष्टि से समझना होगा। श्री राज प्रश्न सूत्र यहाँ पर ज्ञानार्थी को प्रबोध देता है। ऐसा नियम नहीं है कि रूपी के साथ रूपी ही बंधेगा। जैसे आकाश अरूपी है, किंतु उसका संबंध सर्वत्र है। शरीर रूपी है, आत्मा अरूपी है, फिर भी आत्मा और शरीर का संबंध है। ऐसे ही कर्म रूपी है, मगर अरूपी आत्मा के साथ उसका संबंध है। आत्मा जन्मा और आत्मा मरा, ऐसे शब्द औपचारिक है। जन्म मरण आत्मा का नहीं होता, वह अजर अमर है। आत्मा रूपी महान प्रवासी का प्रवास जब पूरा होता है तो वह सिद्धालय में अनंत काल के लिए स्थिर हो जाता है।